हेलो दोस्तों और लेते हैं कुछ ना ले जाब साइंस और आज हम बात करेंगे सॉल्यूशन के बारे में तो सॉल्यूशन को हम होमोजीनेस मिक्चर कहते हैं मतलब दो सबस्टेंस जो आपस में पूरी तरह घुल जाएं और सॉल्यूशन को बनाने के लिए हमें दो चीजों की जरुरत होती हैं पहली सॉल्यूट सॉल्यूट वो सबस्टेंस जो जादा क्वेंटिटी में होता है एक्जेंपल के तोर पे वाटर वाटर हमारा सॉल्यूट होता है दूसरा सॉल्यूट सॉल्यूट वो सबस्टेंस जो कम क्वेंटिटी में होता है example के तौर पे salt and sugar salt and sugar हमारे solute होते हैं तो अगर हम चीनी को पानी में घोलते हैं तो पानी यहाँ ज़ादा quantity में होता है इसलिए पानी को हम solvent कहते हैं और चीनी यहाँ होती है कम quantity में इसलिए चीनी को हम कहते हैं solute I just hope it is clear